दोस्तों, आज मैं आप लोग के साथ एक ऐसा स्ट्रेटजी शेयर करने वाला हूं, साइडवेज स्ट्रेटजी, जिसका पे ऑफ देखने में बिल्कुल ऐसा होगा। इसका मतलब क्या है, मार्केट जिधर भी जाए आपको प्रॉफिट ही मिलेगा। तो क्या ये पॉसिबल है, और वो भी कब? जब मार्केट ऐसा मूवमेंट दिखाए तो। ये मैं bank nifty का चार्ट दिखा रहा हूं। यहां पर देखो, अगर मार्केट यहां से यहां तक मूवमेंट दिखाएगा, इसका मतलब कितना मूवमेंट है, लगभग साढ़े चार परसेंट का। तो ऐसा मार्केट में भी आपको प्रॉफिट ही मिलेगा। जो मैं पे ऑफ आपको दिखा रहा हूं बिल्कुल ऐसा ही पे ऑफ मिलेगा, ठीक है। लेकिन ये जो पे ऑफ है ये आफ्टर एडजस्टमेंट्स। तो ये साइडवेज स्ट्रेटजी का एडजस्टमेंट्स क्या है और स्ट्रेटजी क्या है मैं पूरा बताऊंगा। तो वीडियो का अंत तक आप लोग जरूर बने रहना और स्किप तो बिल्कुल ही मत करना। तो दोस्तों, मेरा नाम है राजीव। अगर आप पहली बार हमारे चैनल देख रहे हो updex, then चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और साथ में ये बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, ताकि जब भी मैं ऐसा इंफॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप ही को मिले। तो चलिए अभी हम लोग जानते हैं ये स्ट्रेटजी क्या है, जिसका पे ऑफ बिल्कुल risk free है, मतलब जीरो लॉस है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये स्ट्रेटजी वीकली स्ट्रेटजी होगा और ये स्ट्रेटजी आप चाहे nifty या bank nifty कहीं पर भी अप्लाई कर सकते हो। और स्ट्रेटजी आपको कब बनानी होगी? स्ट्रेटजी फ्राइडे को बनानी होगी, ठीक है। फ्राइडे को कब? फ्राइडे को सुबह दस बजे, जब मार्केट खुलेगा, मार्केट को थोड़ा सेटल होने देना है, उसके बाद दस बजे करीब आपको ये स्ट्रेटजी बनाना होगा, ठीक है। तो चलिए मैं आपको यहां पर दिखा देता हूं, मैं यहां पर बैक टेस्ट करके दिखाऊंगा। तो ये वाला मूवमेंट अगर आप लेते हो यहां से लेके यहां तक, जैसे कि मैंने आपको दिखाया साढ़े चार परसेंट का मूवमेंट है, तो इस दिन है वेडनेसडे, ओके, यहां पर थोड़ा प्रॉब्लम होगा, मतलब आपको फ्राइडे को बनानी है ना, तो आप इधर इस दिन बना सकते हो, नहीं तो मैं आपको दिखा दूं ये वाला, ये वाला जो कैंडल है इस दिन फ्राइडे है, तो यहां पर अगर आप बनाते हो उसके बाद तो ये रैली किया, ठीक है, bank nifty. तो यहां पर भी अगर आप ये स्ट्रेटजी बनाते हो फिर भी देखो आपको प्रॉफिट मिलेगा। 1800 पॉइंट्स का मूवमेंट दिखाया, लगभग यहां पर भी साढ़े चार सौ पॉइंट, ठीक है। तो हम लोग एंट्री करेंगे फ्राइडे को और एग्जिट करेंगे थर्सडे को इस दिन। तो मैं सीधा बिना टाइम वेस्ट किए आपको सिमुलेटर पर लेके चलता हूं। तो हम लोग स्ट्रेटजी कब बना रहे हैं? हम लोग दिसंबर को बना रहे हैं, दिसंबर फ्राइडे ट्वेंटी थर्ड को, ठीक है। तो ट्वेंटी थर्ड को बना रहे हैं, तो एक्सपायरी जो होगा वो ट्वेंटी नाइन्थ दिसंबर होगा। तो पहले मैं आपको स्ट्रेटजी क्या है वो बता रहा हूं, उसके बाद मैं इसका एडजस्टमेंट्स टेक्निक भी बताऊंगा, ठीक है।
ओके, यहाँ पर मैं टाइम भी सेट कर देता हूँ, ठीक है। टाइम हम लोग 10 बजे कर रहे हैं तो 10 बजे, बिल्कुल 10 बजे कर रहे हैं, थोड़ा इधर उधर करने से भी चलेगा, कोई इशू नहीं है। तो 10 बजे करीब bank nifty का जो स्पॉट है वो है लगभग यहाँ पर 41,900, ठीक है। तो यहाँ पर आप क्या करोगे, डेल्टा वैल्यू 30 देखो, डेल्टा वैल्यू 30 ये वाला है, ये वाला जो 42,400 का है ये 32 है और इसका 28 है, मतलब 0.28। तो आप कोई भी एक ले सकते हो, हम लोग ये राउंड फिगर है ना 42,500, तो इसको ले लेता है, तो इसको हम लोग सिंपली सेल कर देंगे, ठीक है। एंड क्योंकि ये साइडवेज स्ट्रेटजी है, हमें डाउन साइड में भी एक पोजीशन बनानी होगी। एंड डाउन साइड में कहां पर पोजीशन बनानी होगी, यहां पर भी आप डेल्टा वैल्यू देखो 30 कहां पर है, डेल्टा वैल्यू 30 है यहां पर 41,500, ठीक है। तो ये वाला हम लोग पुट ऑप्शन को भी सेल कर देंगे। तो ये जो स्ट्रेटजी बना है इसका नाम क्या है, इसका नाम है शॉर्ट स्ट्रैंगल। तो आप अभी कहोगे शॉर्ट स्ट्रैंगल में ऐसा पे ऑफ मिलेगा, ये तो यकीन नहीं होगा। आपको यकीन करना ही पड़ेगा, क्योंकि मैं पूरा एडजस्टमेंट्स टेक्निक यहां पर आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। तो आप पूरा जरूर देखो, आपको मालूम पड़ेगा कि मैं झूठ नहीं बोल रहा हूं, ठीक है। तो स्ट्रेटेजी तो बन गया। अभी आपको क्या करना है, जो एडजस्टमेंट्स रूल है वो मैं आपको पहले बता देता हूं। एडजस्टमेंट्स का रूल क्या होगा, जब भी कोई भी एक प्रीमियम, ये वाला जो प्रीमियम है ना, कोई भी एक प्रीमियम इधर दुगना हो जाए या फिर आधा हो जाए, 0.5 हो जाए, तो आपको स्ट्रेटजी एडजस्ट करना होगा, ठीक है। मतलब ये वाला प्रीमियम नहीं तो ये वाला प्रीमियम, ये वाला 300 हो गया, नहीं तो ये वाला 180 मान लो, 180 मतलब 3, इसका दुगना कितना होगा 360 करीब, ठीक है। तो अगर ये 300 या ये वाला 360 हो जाए तो आपको एडजस्ट करना होगा, नहीं तो ये वाला 75 हो गया और ये वाला 90 हो गया, देन आपको एडजस्ट करना पड़ेगा। सो दोनों में से कोई अगर एक क्राइटेरिया फुलफिल होता है तो आपको एडजस्टमेंट्स पर उतर जाना होगा। कैसे करना होगा वो मैं अभी आपको बताता हूं, ठीक है। तो अभी तो 10 बज चुका है, आप आधा घंटा बाद देखो, मैं यहाँ पर आधा घंटा आधा घंटा नहीं करता हूँ, मैं सीधा 2 घंटा एडवांस कर देता हूँ। तो 2 घंटे बाद क्या हुआ, 2 घंटे बाद मार्केट देखो उसी जगह पर है, तो इसलिए हमें थोड़ा बहुत प्रॉफिट मिल रहा है। और 2 घंटा देखते हैं, इसमें भी देखो मार्केट लगभग उसी जगह पर है, थोड़ा सा इधर उधर हुआ, इसलिए हमें प्रॉफिट ही मिल रहा है। अगेन हम लोग नेक्स्ट डे देखते हैं, नेक्स्ट डे 10 बजे देखो यहाँ हमें 2381 रुपीज का प्रॉफिट मिल रहा है, बढ़िया है।
लेकिन हमें तो अभी एग्जिट नहीं करना है क्योंकि मैक्सिमम प्रॉफिट देखो कितना है 8300 का। तो हम लोग और इंतजार कर सकते हैं, उस दिन तो मंडे है। तो अभी देखते हैं हम लोग और दो घंटा एडवांस करके, दो घंटा एडवांस करके देखो अभी प्रीमियम जो है ये देखो 71 हो गया और ये डबल तो नहीं हुआ लेकिन ये लगभग आधा हो गया। तो हम लोग आधा घंटा और पीछे कर देते हैं। तो पीछे करने से भी उतना ही था लगभग, हमें कितने में एडजस्ट करना था जब ये 90 होता, ठीक है। अभी देखो 95 है, सो 15 मिनट और एडवांस कर देते हैं। ओके, अभी this is the right time to adjust the strategy क्योंकि ये जो प्रीमियम है देखो इसका आधा हो गया। एडजस्ट कैसे करेंगे, जो प्रीमियम आधा हुआ वहां से हम लोग एग्जिट करेंगे। तो ये क्या है, पुट ऑप्शन है, ठीक है, 41,500 पुट ऑप्शन। तो यहां से हम लोग एग्जिट कर देते हैं। और हम लोग क्या करेंगे, जो कॉल ऑप्शन का प्रीमियम है उसका प्रीमियम देखो कितना है 136। तो हम लोग अभी क्या करेंगे, अभी डेल्टा आप मत देखो, आप 136 का पुट ऑप्शन देखो कौन सा है, मतलब उसका आजू बाजू होने से भी चलेगा, ठीक है। तो 136 ये है, 124 और ये है 146। तो आप दोनों में से कोई भी एक ले सकते हैं। तो हम लोग ज्यादा एग्रेसिव ना होके ये वाला जो ऑप्शन है 41,700 इसको हम लोग सेल कर देंगे, ठीक है। तो हम लोग 41,500 को एग्जिट किया एंड 41,700 को हम लोग फिर से राइट किया, ठीक है। ओके, अभी देखो अभी हम लोग फिर से एडवांस करेंगे। तो अभी हम लोग का नया एडजस्टमेंट रूल क्या होगा, फिर से आपको देखना होगा। ये जो प्रीमियम है ये अगर दुगना हुआ, नहीं तो अगर आधा हुआ तो हम लोग एडजस्ट करेंगे, नहीं तो ये वाला प्रीमियम अगर दुगना हुआ नहीं तो आधा हुआ तो हम लोग यहाँ पर एडजस्टमेंट करेंगे, ठीक है। तो रूल सेम ही रहेगा। ये वाला अगर बहुत मूवमेंट दिखाया तो ये तीन गुना भी हो सकता है, सो दो गुना या तीन गुना, ठीक है। तो लेट्स वेट, हम लोग देखते हैं कब हम लोग एडजस्ट करेंगे। तो अभी देखो आधा घंटा आधा घंटा मैं एडवांस कर रहा हूं, ठीक है। तो अभी भी कोई भी क्राइटेरिया मेट नहीं हुआ। ओके, अभी देखो ये तीन गुना हो गया, तो इतना देर तक हम लोग तो नहीं रुकेंगे, हम लोग थोड़ा सा एडवांस करके देखते हैं। अगर दुगना होता है तो हम लोग उस टाइम फिर इसको एडजस्ट करेंगे। 269 ये दुगना नहीं हुआ और हम लोग 15 मिनट्स एडवांस करते हैं। ओके, नहीं हुआ, सो आधा घंटा। ओके, अभी देखो 345 हुआ, और हम लोग 15 मिनट्स एडजस्ट करते हैं कि 5 मिनट 278 और 5 मिनट। ओके, अभी देखो ये 300 हो गया, मतलब ये दुगना हो गया। तो अभी हम लोग को क्या करना है, इसका जो ऑपोजिट लेग है वहां से हम लोग एग्जिट करेंगे एंड नया एक पुट ऑप्शन को राइट कर देंगे, ठीक है। तो इसका प्रीमियम देखो 71 हुआ, तो यहाँ पर हमें प्रॉफिट हो रहा है, तो यहाँ से हम लोग एग्जिट करेंगे। एंड अभी देखो इसका जो प्रीमियम है कॉल ऑप्शन का वो है 300। तो अभी एडजस्टमेंट्स कैसे करना होगा, यहाँ पर आप देखो 300 का जो प्रीमियम है पुट ऑप्शन का, वो वाला पुट ऑप्शन आप राइट कर दो। 300 का पुट ऑप्शन कौन सा है, ये वाला, ठीक है। सो ये वाला पुट ऑप्शन को हम लोग राइट कर देंगे। हो गया, अभी एडजस्टमेंट्स हो गया। तो अभी भी आपको सेम एडजस्टमेंट्स टेक्निक ही फॉलो करना होगा, दुगना या फिर आधा, ठीक है। तो अभी तो हम लोग इसको राइट किया, अभी हम लोग और एडवांस करके देखते हैं। अभी देखो कुछ नहीं हुआ, अब हम लोग ओवरऑल लॉस में ही है छोटा मोटा, लेकिन ये वाला जो प्रीमियम है ना, ये देखो अभी 3 गुना हो गया है कि नहीं। सो, पहले 153 था, अभी 456 हो गया। तो अभी आपको एडजस्ट करना होगा। एडजस्टमेंट्स क्या होगा, सेम है, तो ये वाला लेग से आप एग्जिट करो, ठीक है, एंड 456 ये वाला पुट ऑप्शन का जो प्रीमियम होगा उस उसको आप राइट करो। सो 456, सो 450 मान लो। सो ये है 477, ये है 416। तो हम लोग ज्यादा एग्रेसिव नहीं होंगे, ये वाला जो पुट ऑप्शन है इसको राइट कर देंगे, ठीक है। तो अभी हम लोग लॉस में है, अभी हम लोग देखते हैं और आगे करके क्या होता है। अभी भी हमें सेम स्ट्रेटजी ही अप्लाई करना होगा, मतलब एडजस्टमेंट जो रूल है उसको फॉलो करना होगा। तो कोई भी दुगना तो नहीं हुआ, इसका दुगना नहीं हुआ, इसका आधा नहीं हुआ, तो कोई इशू नहीं है। हम लोग इसको और एडवांस करेंगे और अभी देखते हैं कुछ नहीं हुआ, बढ़िया। तो अभी हमें कुछ नहीं करना है और एडवांस करते हैं, देखते हैं क्या होते हैं। हम लोग को एडवांस ऐसे करते रहना होगा, जब तक कोई भी रूल ब्रेक ना हो तब तक हम लोग इसको एडवांस करते रहेंगे ऐसे ऐसे, ठीक है। तो इस दिन देखो कितना ट्वेंटी सेवेंथ दिसंबर है, तो हम लोग का लॉस बहुत कम हो गया, अभी फोर्टी सिक्स रुपीज का ही लॉस है। नेक्स्ट डे देखते हैं क्या होता है, नेक्स्ट डे तो नहीं, उसी दिन दो बजे करीब। ओके, अभी हमें प्रॉफिट मिल रहा है, ठीक है। तो देखते हैं और क्या होता है। अगर मार्केट थोड़ा बहुत उसी रेंज में रहता है तो कोई इशू नहीं है, हम लोग का जो क्राइटेरिया है वो अभी भी ब्रेक नहीं हुआ है, जो एडजस्टमेंट रूल है, तो हम लोग कुछ नहीं करेंगे अभी भी।
ठीक है। तो नेक्स्ट डे आ गया 28 दिसंबर और एक दिन बाकी है एक्सपायरी होने में। अभी देखते हैं हम लोग का रूल एडजस्टमेंट्स रूल मीट हुआ है कि नहीं, अभी भी नहीं हुआ है। तो आप ऐसे करके करके इसको एडवांस करते रहो। तो जब तक प्रॉफिट में है तब तक तो कोई टेंशन ही नहीं है, आप टेंशन क्यों लेते हो। दो घंटा ऊपर कर देता हूँ, ओके। अभी देखो, ये देखो, ये वाला जो प्रीमियम है ना, ये आधा हो गया है कि नहीं। ये 400 का था, अभी ये 200 का हो गया। तो अभी आपको क्या करना होगा, और फर्दर एडजस्ट नहीं करना है, क्योंकि हम लोग ऑलरेडी तीन बार इसको एडजस्ट किया है, ठीक है। एडजस्टमेंट्स का भी एक हद होता है, एक लिमिट होता है। सो मोर देन थ्री टाइम्स आपको एडजस्ट नहीं करना है, दो बार या तीन बार ही आप एडजस्ट करो। अभी हम लोग प्रॉफिट में है। अभी आपको ये जो स्ट्रेटजी है ना, इसको no loss strategy बनानी है। जो मैं आपको पे ऑफ दिखाया था, बिल्कुल ऐसा एक स्ट्रेटजी बनाना होगा। तो वो कैसे करेंगे, देखो अभी हम लोग का एग्जिस्टिंग पोजीशन क्या है, 42,500 सी राइट है। सो 42,500 सी राइट, इसका जस्ट इमीडिएट आगे का जो कॉल ऑप्शन है उसको हम लोग बाई करेंगे। इसका प्रीमियम है 508, इसका आगे का जो प्रीमियम हुआ है इसको हम लोग बाई करेंगे इस बार, ठीक है। इसको हम लोग बाई कर दिया, मतलब अपसाइड का जो लेग है उसको हम लोग ब्रेक किया, अपसाइड लिमिट जो है मैक्सिमम लॉस लिमिट उसको हम लोग कैप कर दिया। एंड डाउन साइड में कौन सी पुट ऑप्शन है, 43,000, इसका प्रीमियम है 202, तो इसका अगला जो स्ट्राइक होगा उसको हम लोग बाय करेंगे, ठीक है। सो इसका प्रीमियम है 156, तो इसको हम लोग बाय कर दिया। तो अभी देखो आपका जो पे ऑफ निकला वो बिल्कुल risk free हो गया। आपका फिलहाल के लिए प्रॉफिट कितना है, 2200 का, ठीक है। अगर मार्केट इस जगह पर एक्सपायर होता है तो आपका जो ये प्रॉफिट है ये थोड़ा कम हो सकता है, लेकिन मार्केट मान लो कि बहुत वॉलेटाइल हो गया, नीचे की तरफ या ऊपर की तरफ वॉलेटाइल हो गया, तो आपका प्रॉफिट बढ़ सकता है। कितना हो, हो सकता है, लगभग 3000, ठीक है। तो यहां पर आपका लॉस तो होगा ही नहीं, तो आप और रिस्क ले सकते हो, कोई इशू नहीं है, ठीक है। तो ऐसे आपको ये स्ट्रेटजी एडजस्ट करना होगा। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं, जो मैंने आपको मूवमेंट दिखाया ये तो साढ़े चार परसेंट का मूवमेंट है, फिर भी आपको यहाँ पर 2000 का प्रॉफिट मिल रहा है। तो मान लो मार्केट ऐसा मूवमेंट दिखाया, ये देखो कितना ड्रास्टिक मूवमेंट है, दो तीन दिन में ही धड़ाप करके गिरा। तो ऐसा मूवमेंट में अगर ये स्ट्रेटेजी बनाओगे, यहां पर देखो कितना मूवमेंट दिखा है, एट परसेंट का।
तो क्या आपको प्रॉफिट मिलेगा? तो ये आपका होमवर्क होगा, आप खुद करके एक बार देखो। लेकिन मैं आपको कहना चाहूंगा कि इसमें आपको लॉस नहीं होगा। आप एक बार बैक टेस्ट करके देखो। आप सोच रहे होंगे कि ऑप्शन सिमुलेटर के लिए आपको पैसा देना पड़ता है, प्रीमियम प्लान लेना पड़ता है, तो आप लोग के लिए एक खुशखबरी है, ये एक नया ऑप्शन सिमुलेटर है स्टॉक मॉक का। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं। यहां पर आप एक दिन का फ्री प्रीमियम वर्जन यूज कर सकते हो, फ्री ट्रायल आपको मिल जाएगी। तो आप एक बार ये जो मूवमेंट है इसको बैक टेस्ट करके देखो। ये मूवमेंट कब का है? ये मूवमेंट है लगभग ट्वेंटी जनवरी का, ठीक है, फ्राइडे का है। फ्राइडे, यहाँ पर अगर आप फ्राइडे बनाते हो तो अगले एक्सपायरी तक आपको क्या प्रॉफिट मिलेगा, ये आप बैक टेस्ट करके देखो। और जो आपको रिजल्ट मिलेगा वो प्लीज आप कमेंट करके मेरी वीडियो में जरूर डालना। तो मुझे अच्छा लगेगा कि आप लोग ध्यान से ये वीडियो देख रहे हो और मुझसे कुछ सीख रहे हो। आपका रेस्पॉन्स मिलने से मुझे बहुत बढ़िया लगेगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो अगर पसंद आए प्लीज लाइक और शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.